सो हेलो एवरीवन, नमस्ते, प्रणाम, सत श्री अकाल। आजकल के टाइम पे आपने देखा होगा कि बहुत से स्कैम्स के बारे में आपने सुना होगा कि कोई आ, किसी फील्ड में स्कैम कर रहा है, कोई स्टॉक मार्केट का स्कैम कर रहा है या फिन इन्फ्लुएंसर्स के स्कैम्स चल रहे हैं। तो मैं आज आपको एक ऐसे स्कैम के बारे में बात करना चाहूँगा कि जो बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स कर रहे हैं, बट इतने अच्छे सिस्टमेटिकली वे से कर रहे हैं कि किसी को भी नहीं पता है। और इस स्कैम में बहुत से लोग फंसते जा रहे हैं, उनको पता ही नहीं है कि उनको किस सिस्टमेटिकली वे से सिर्फ फंसाया जा रहा है। तो क्या आपको ये पता है कि ये कौन सा स्कैम चल रहा है? और इस स्कैम का नाम है IPO SCAM, जिसको आप initial public offering के नाम से जानते हो और जिसको आजकल के ट्रेडर्स जैकपॉट स्कीम समझते हैं कि उनको लगता है कि वो ऐसे आने वाले आईपीओज में लिस्टिंग गेन लेकर या उसमें इन्वेस्ट कर कर अपना पैसा बना सकते हैं। इसी सीरीज़ को लेते हुए हम आपसे सिर्फ आईपीओ के बारे में बात करने आए हैं कि आपको कैसे बचना है एक ऐसे आईपीओ से जैसे आपको पता ही नहीं लगता कि आपका पैसा किस साइड पे फंसाया जा रहा है। और इस स्कैम में बचने के लिए आज मैं हेल्प लेने वाला हूं मिस्टर पंकज भारद्वाज के, जो कि मेरे खुद पर्सनली गुरुजी हैं। ठीक है, इन्होंने पर्सनली खुद से आईपीओ की इतनी स्ट्रैटेजीज बनाई हैं कि ये खुद एक अच्छे आईपीओ और एक बुरे आईपीओ को आईपीओ आने से पहले ही रिसर्च कर लेते हैं कि इसमें इन्वेस्टमेंट करना सही है या नहीं है। इनको खुद पर्सनली डेली बीस से पच्चीस ईमेल ऐसी आती हैं जिनमें मोस्टली ईमेल्स में ये ही पूछा जाता है कि सर आईपीओज में इन्वेस्ट करें या ना करें, बट ये सर खुद ही उन लोगों को आईपीओ स्ट्रैटेजी देकर बता देते हैं ताकि वो उनके लिए लाइफ टाइम तक ऐसे स्कैम से बच सके। चलो आ जाइए, मिलते हैं मिस्टर पंकज भारद्वाज से।
Thank you so much Abhishek for inviting me. तो जैसा कि आपने बताया कि आज हम आईपीओ के बारे में बात करेंगे कि लोगों को लगता है कि ये आईपीओ है, बट एक्चुअल में ये एक सिस्टमेटिक तरीका है स्कैम करने का।
तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे आईपीओ के बारे में जिसका जिसके मोस्टली प्रोडक्ट्स आप भी यूज़ करते होंगे। ठीक है, ये बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा है, इसमें मोस्टली सेलिब्रिटीज़ ने भी अपना इन्वेस्टमेंट किया है। ठीक है, और इस आईपीओ का नाम है मामा अर्थ। क्या इस आईपीओ को आपको बाय करना है? वैसे ये आज लास्ट डेट थी आईपीओ की, तो अब बात आती है इन्वेस्टमेंट करने की कि लिस्टिंग के बाद क्या ये आईपीओ अच्छी वैल्यूएशन पर है या नहीं है। ठीक है, तो ऐसे बहुत से वीडियोस आपको मिल जाएंगे जो इनके फाइनेंशियल्स के बारे में ऑलरेडी बात कर रहे हैं। हम बस बात करेंगे इनके कुछ फैक्ट्स पर। और अगर गाइज आपने आईपीओ अप्लाई किया है तो चिंता करने वाली बात नहीं है।
इस वीडियो के बाद अगर आपको सही लगता है, ठीक है, तो आप अपने आईपीओ को लॉन्ग टर्म के लिए रख सकते हो, अदरवाइज आप उसमें से एग्जिट कर सकते हो अगर किसी को भी आईपीओ अलॉटमेंट होता है तो। और अगर आप भी ऐसी ट्रिक्स को सीखना चाहते हो तो इस वीडियो के आखिरी में पंकज सर एक ऐसी ट्रिक बताने वाले हैं जो कि आपको लाइफ टाइम तक हेल्प करेगी आईपीओ अप्लाई में, कि आपको अप्लाई कैसे करना है। सर मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहूँगा कि जो कि इनके रिपोर्ट से ये आया है कि मोस्टली जो इनके प्रमोटर्स हैं वो एग्जिट लेने वाले हैं आईपीओ को। जिस दिन आईपीओ लॉन्च होगा उस दिन ये लोग एग्जिट करने वाले हैं। नियर बाय इनके इन्वेस्टर्स तकरीबन तकरीबन सौ टाइम्स अपना पैसा इंक्रीज करके एग्जिट करेंगे। तो मैं ये पूछना चाहूंगा, वो तो उन्होंने अपना पैसा सौ टाइम इंक्रीज कर लिया, हमारा क्या, हमारे इन्वेस्टर्स का क्या? अगर हमारी ऑडियंस ने उस आईपीओ का अप्लाई किया है और उनको वो आईपीओ मिल गया तो क्या उनको उसमें बने रहना है ऐसे गेन के लिए या उनको एग्जिट करना है?
राइट। तो सबसे पहले तो हम ये समझेंगे कि ये एंजल इन्वेस्टर जो एग्जिट कर रहे हैं ये लोग कौन हैं। देखो, अक्सर आप लोगों ने सुना होगा कि दूसरे के कंधे पर बंदूक चलाना बड़ा टिपिकल वर्क होता है, तो दूसरे के कंधे पर बंदूक ना चलाइए। आपके बड़े बूढ़ों ने एक ही बात समझाई है कि किसी दूसरे के कंधे पे रखकर बंदूक नहीं चलाना। तो exactly the same thing angel investor always knows that कि आज जिस कंपनी में हम लोग एक करोड़ दो करोड़ इससे ज़्यादा नहीं लगाते, वो एंजल इन्वेस्टर इससे ज़्यादा लगाते इसलिए नहीं है क्योंकि उन्हें पता है कि उनका स्टार्टअप्स में investing जो रेशो है दस में से एक या दो ही परफेक्टली काम करता है, पर जो भी परफेक्टली काम करेगा उसमें ये twenty x, three x, fifty x, हाँ two hundred x, five hundred x ऐसे होता है अभिषेक। उसमें क्या प्रॉब्लम आता है सब लोगों को, ये लोग एक बात अच्छे से पहले दिन से एक चीज़ जानते हैं कि हमने राउंड वन में फंडिंग किया है तो राउंड टू का फंडिंग जो भी होता है वो डबल वैल्यूएशन पे होता है। ऐसे ही ये नंबर ऑफ फंडिंग्स को बढ़ाते रहते हैं और उनके अंदर ये लोग वैल्यूएशन को डबल करते रहते हैं, जो कि ओन डॉक्यूमेंट होता है, रियलिस्टिक वे में कुछ नहीं होता। तो बाहर के जो लोग होते हैं, ऐसे भी कुछ लोग हैं स्टार्टअप से, ये लोगों ने अपना बिजनेस बनाया हुआ है। स्टार्टअप्स में ऐसे बहुत सारे लोग हैं, शार्क टैंक पर भी बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं। मैं शार्क टैंक की भी कहानी बताऊंगा कि सेम प्रमोटर शार्क टैंक पर जब आए थे, शार्क टैंक पर, तो उन्होंने ऐसी एक प्रॉफिटेबल कंपनी के बारे में क्या बोला था। तो बेसिकली क्या है कि ये जो हंड्रेड एक्स पे जो एग्जिट कर रहे हैं, इनको अच्छे से पता है कि हमने जो दो करोड़ रुपए लगाए थे वो अब दो सौ करोड़ रुपए हो गए हैं, हमें एग्जिट करने का समय आ गया है, हमें कंपनी के साथ लॉन्ग टर्म में नहीं रहना। कंपनी के प्रमोटर अलग होते हैं, एंजल इन्वेस्टर अलग होते हैं। सम टाइम एंजल इन्वेस्टर भी प्रमोटिंग की लिस्ट में आ जाते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में आ जाते हैं, तो बहुत सारे डिसीजन मेकिंग में भी उन लोगों का वो होता है। कुछ प्रमोटर्स, कुछ एंजल इन्वेस्टर जब कंपनी में आते हैं तो वो कंपनी को ग्रो करने के लिए आते हैं। They start giving the idea कि आपको अपना बिजनेस को यहाँ पर आइडिया इनफ्लो करना चाहिए, वहाँ पर इनफ्लो करना चाहिए। डिज्नी हॉटस्टार पर, मैं ये किसी का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, एक सीरीज़ आई है अभी रिसेंटली, तुमसे ना हो पाएगा, something like that. It is basically related to startup knowledge, but उसमें आपको ये बताया गया है कि किसी भी स्टार्टअप को जब भी आप रन करते हो, जो पहले आपका थॉट प्रोसेस होता है उस थॉट प्रोसेस को आप बहुत पीछे छोड़ देते हो जैसे ही एंजल इन्वेस्टर आता है और आप बाहर से फंडिंग लेना स्टार्ट करते हो। Because angel investor हमेशा ये जानता है, उसका मानना भी यही है कि वो अगर कम अमाउंट का पैसा इन्वेस्ट करे तो वो सिर्फ बाद में प्रॉफिटेबल करे। जो कंज्यूमर और प्रोडक्ट के बीच में जो एक रिलेशन होता है ना, जब कंपनी कोई स्टार्ट करता है वो उसको समझता है, जब उसके अंदर एंजल इन्वेस्टर हो जाता है ना तो वो जो डोर होती है ना उसको कट कर देता है या कमज़ोर कर देता है।
हम्म
तो एक टाइम ऐसा आता है वो उसको प्योर कट कर देता है,
ओके, मैं आपको एक फैक्ट की बात बताऊं, शिल्पा शेट्टी का जो इन्वेस्टमेंट है वो तकरीबन इस आईपीओ के लॉन्चिंग के बाद सिक्स हंड्रेड टाइम्स बढ़ने वाला है। तो सर ये इनके लिए तो अब जैसे शिल्पा शेट्टी का सिक्स हंड्रेड टाइम बढ़ने वाला है, ऐसे ही वरुण जी और गजल जी भी इसमें से एग्जिट हो रहे हैं कुछ शेयर्स बेचकर।
उनका भी बढ़ेगा।
तो क्या ये एडवांटेज है या इसके बारे में कुछ ऐसी न्यूज़ है कि
राइट, मैं बताता हूँ आपको। I P O is the main process for exiting the angel investor. यार आपने किसी चीज़ का प्रोडक्शन कर लिया, मैन्युफैक्चरिंग कर ली, आपको पैसा कमाने के लिए उस माल को बेचना पड़ेगा। बेचोगे किसको?
रिटेलर्स कंज्यूमर्स को?
कंज्यूमर्स।
ओके
तो अब कंज्यूमर्स को बेचोगे तो मार्केट में जैसे प्रोडक्ट बिकता है ऐसे एंजल इन्वेस्टर उसको अपना स्टेक देना पड़ता है, क्योंकि अगर जहाँ पर उन्होंने दो करोड़ रुपए लगाए हैं और वहाँ पे वैल्यूएशन उनकी पाँच सौ करोड़ रुपए हो गई है, तो पाँच सौ करोड़ रुपए जब उनके हाथ में आएंगे तभी तो वो प्रॉफिट बुकिंग बोलेंगे ना।
ओके,
हमें तो क्या बड़ा आसान होता है, हज़ार शेयर बाय किए, हज़ार शेयर बेच दिए, हमने प्रॉफिट ले लिया ओपन मार्केट में। कभी किसी ने सोचा ये ओपन मार्केट में बायर सेलर आते कहाँ से हैं?
राइट,
Mama Earth का आईपीओ लॉन्च होने के बाद ये कुछ शेयर्स पब्लिक को इशू करेंगे। जो पब्लिक को शेयर्स इशू करेंगे वो इन लोगों के शेयर्स अकाउंट से आएंगे,
हम लोगों के पास आएंगे, राइट, जिनको मिलने हैं।
राइट। तो जो इनका एक प्राइस बैंड फिक्स हुआ होगा, इस प्राइस बैंड के ऊपर आएंगे तो वहाँ से होगा। और आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि ओपन मार्केट और ग्रे मार्केट नाम की दो चीज़ चलती है, right.
Right, grey market price.
तो ग्रे मार्केट में रेट हमेशा ट्वेंटी एक्स थर्टी एक्स ज़्यादा चलता है, because they are predicting like a future forecasting कि आपका फ्यूचर में प्रोडक्ट की क्या डिमांड है। I am really shocked that कि इन लोगों का इतना अच्छा प्रोडक्ट है, अच्छा बेबीज प्रोडक्ट है, अच्छे, अब ये लोग और भी सेगमेंट्स में आ गए हैं, like face, like natural colours और भी, and they are start doing the salons work में स्टार्ट किया है।
Salon work भी इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है, right.
तो आपको ये बात जान के हैरानी होगी कि इनका प्रोडक्ट वाकई में ही मार्केट में थाउजेंड प्रोडक्ट्स से रेक्टिफाई होके, मतलब उनके साथ कंपैरिजन करके they are most of the top ten levels में, राइट। तो आप सोचो ऐसे प्रोडक्ट्स, ये लोग जानते थे कि इनका प्रोडक्ट अच्छा है, लेकिन इन्होंने सिर्फ एक ही गलती कर दी इस आईपीओ को लॉन्च करने में। इन्होंने कस्टमर के साथ जो डोर बनाई थी वो एंजल इन्वेस्टर ने काट दी, जिससे ये सब कटेंगे।
Okay. एज पर रिपोर्ट इनकी जो पेरेंट कंपनी है होनासा कंज्यूमर लिमिटेड, इनके मुताबिक इनका जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो सत्तर परसेंट है, राइट। तो क्या इनके लिए ये पॉजिटिव न्यूज़ है?
पहले तो क्या है अभिषेक, पहले तो हमें ये जानना पड़ेगा whatever the data we are collecting that is true और not, right.
False. Hmm,
तो जिसको आप सत्तर परसेंट कह रहे हो वो एक्चुअल में बुक्स में है और वो भी पैंसठ परसेंट है, ठीक है, जिसको बुक्स में जो डेटा मार्केट में अवेलेबल है।
okay, hmm,
आप मुझे एक बात बताओ, अगर आपका प्रोडक्ट इतना अच्छा है then why are you taking the valuation at higher price?
right,
जो वैल्यूएशन आप मुझसे आज मांग रहे हो, अगर आपका प्रोडक्ट अच्छा है तो वो प्रोडक्ट की वैल्यूएशन तीन चार साल में तो आपको अपने आप ही मिल जाएगी।
hmm
जहां आपका कंज्यूमर बेस्ड, जिस मार्केट के ऊपर इन्होंने काम किया है, आधे लोगों को पता नहीं होगा कि चाइल्ड केयर प्रोडक्ट की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो थ्री बिलियन डॉलर से भी ऊपर है, राइट। और ये हर साल आठ से बारह परसेंट के बीच में बढ़ती है, ग्यारह आठ से ग्यारह परसेंट। इन लोगों ने दो हज़ार पंद्रह में ये भाप लिया था। दो हज़ार पंद्रह तक इतना ज़्यादा कोई नहीं था, किसी भी तरीके के बेबी प्रोडक्ट्स को इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते थे। Even I was also knowing about the कि बेबी प्रोडक्ट्स में जैसे बेबी आपके हगीज़ हैं, नैपकिन्स हैं, राइट।
hmm
जो आज मेरी बात सुन रहे हैं जिनके घर में छोटे बच्चे ना, दे नोज़ कि मैंने क्या बोला है, है ना। तो ऐसे ही इन लोगों ने ये मार्केट भाप लिया था कि मार्केट में गुड क्वालिटी के प्रोडक्ट नहीं है जो स्पेशली सिर्फ बच्चे के लिए हो।
hmm
इन लोगों ने एक मतलब it's basically related to, मैंने बताया ना, जब आदमी स्टार्ट करता है तो वो जो एक कंज्यूमर बेस और वो जो एक छोटी सी डोर होती है ना, बड़ी मजबूत होती है वो।
hmm
इन्होंने उस प्रोडक्ट को देखा देखा उस प्रॉब्लम को देखा कि बच्चों के लिए केमिकल टाइप के शैम्पूज, सोप्स और भी तरीके के बॉडी वॉशेज यूज़ होते हैं, पैराबिन फ्री जिनको बोलते हैं। तो इन लोगों ने पैराबिन फ्री टाइप के, केमिकल फ्री टाइप के सोप्स लेकर आए हैं। हालांकि मार्केट में इससे पहले भी बहुत लोग थे, बट उनके प्रोडक्ट्स की जो डिमांड थी वो बहुत हाई कॉस्ट थी। प्रोडक्ट की जो कॉस्ट थी वो बहुत हाई कॉस्ट थी। और यू एस में भी ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट हैं अच्छे, बट उनकी कॉस्ट बहुत हाई है क्योंकि कॉम्पिटिटर नहीं है, तो they are doing the monopoly,
But sir इसमें एक पॉइंट निकल कर आया है, ये बोल रहे हैं कि हमारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं ये हम नहीं करते मैन्युफैक्चर, हम थर्ड पार्टी से करवाते हैं, बट वो थर्ड पार्टी ऑलरेडी कहीं दो या तीन से भी कनेक्टेड है या नहीं है।
right. देखो, मैंने बताया ना, Mamaearth play a different kind of role. क्या they spend lot of money in marketing, almost two point five x, मतलब जितना ये कमाते थे एक टाइम था उससे ज़्यादा इन्होंने उसका मार्केटिंग किया हो, है ना,
marketing okay, जिसका नंबर सर मैं ऑडियंस को बताना चाहूँगा three nine five zero estimated number है। इतने इन्फ्लुएंसर से इन्होंने मार्केटिंग करवाई है।
राइट। और देखो, इन लोगों ने जिन मार्केट इन्फ्लुएंसर से इन्होंने मार्केट अपना जो भी मार्केटिंग का एक टेक्निक या टैक्टिक्स इन्होंने प्ले किया, उनमें आप गौर करो एक बात, इन्होंने हर एक टाइम पर वो आदमी पकड़ा जो लाइमलाइट में था,
हम्म
जिसको लोग सुन रहे थे। तो इन्होंने टारगेट ऑडियंस की जगह टारगेट इन्फ्लुएंसर को पकड़ा, ताकि जहां पर उन लोगों की ऑडियंस एक्टिवेट है, इसलिए इतना जल्दी जल्दी मार्केट में फेमस हो गए। टू बी फ्रैंक कि हमारे घर में भी बेबी के लिए ममा अर्थ का प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, even I also use the Mamaearth product.
Okay.
Mamaearth का प्रोडक्ट मैं अगर सही मायने में आपको बताऊँ ना, आज तक कोई ऐसा बच्चों के लिए शैम्पू और वो बॉडी वॉश नहीं बना जिनसे आंखों में घुसने के बाद जलन ना हो। तो ये ऐसा था, मैंने खुद इसको अपने ऊपर ट्राई किया, जैसा ये बोलते हैं प्रोडक्ट वैसा ही
तो क्या सर आपको लगता है जैसे जॉनसन, हिमालय ऐसी कंपनीज ने ऑलरेडी मार्केट में अपनी जगह बनाई हुई है, तो ये उनको बीट कर सकती है फ्यूचर में या?
hundred in ten percent beat कर सकती है इनको फ्यूचर में। मैंने बोला प्रोडक्ट को ये बीट कर सकती है। देखो, कंपनी लॉस कर रही हो या प्रॉफिट कर रही हो, उससे प्रोडक्ट के ऊपर कोई दिक्कत नहीं आएगी ज़्यादा, क्योंकि इन लोगों को पता है कि अगर इन्होंने प्रोडक्ट की क्वालिटी ख़राब की, people will start finding the alternate peoples, ठीक है।
हम्म right.
तो ऐसा कुछ होगा नहीं। बट इनका जो वैल्यूएशन है, मैं इस वीडियो के माध्यम से सब लोगों को आज एक चीज़ बता कर जाऊंगा कि इस आईपीओ को अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो क्या करना है, नहीं किया तो क्या करना है और कौन सी वैल्यूएशन पर इसको लेना है।
ठीक है,
मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछना चाहूँगा। इसकी वैल्यूएशन कुछ टाइम पहले इसकी वैल्यूएशन इसकी पेरेंट कंपनी ने चौबीस हज़ार करोड़ की दी थी, राइट?
राइट
और अब ये आ रहा है तो दस हज़ार करोड़ की वैल्यूएशन पर।
राइट,
मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा सर, अगर ये चौबीस हज़ार करोड़ की वैल्यूएशन पर आईपीओ लॉन्च होता और हमें मिल जाता अप्लाई करने पर, हम इन्वेस्टमेंट भी कर देते मानो चलो, तो इसका मतलब हम कम से कम पचास या साठ परसेंट के लॉस में होते आज।
सत्तर परसेंट के लॉस में।
तो सर
मैं बताऊंगा उसका रीज़न कैसे,
अब इस रिपोर्ट से हमें ये विश्वास नहीं हो रहा कि अब जिस वैल्यूएशन पर ये आईपीओ आ रहा है क्या ये सही है या नहीं।
वो भी राइट। अब मैं आपका इस क्वेरी का एक छोटा सा ब्रीफ देता हूँ। इससे पहले जोमेटो आया, कितनी वैल्यूएशन पे?
राइट,
लगभग पचास हज़ार।
हाँ जी,
उसके बाद उससे पहले पेटीएम आया, नायका आया, सेम इश्यू।
हम्म, नायका आया, राइट,
तो ध्यान से देखो, अगर मैं बात करूं नायका की, तो नायका तो कुछ है नहीं। इधर से आपसे प्रोडक्ट लिया, उधर दिया, सिर्फ ट्रेडिंग का काम था।
ओके,
इधर से आपसे प्रोडक्ट लिया, उस पर अपनी मार्किंग करी और आगे दिया, और वही सेम टेक्निक, सेलिब्रिटी को हायर किया and they start doing the manipulation, कि इन्फ्लुएंसर टाइप की मैनिपुलेशन, कि लोगों को उत्तेजित करना उस प्रोडक्ट को लेने के लिए।
अपनी ब्रांडिंग कर दी। हम्म hmm
और अभी क्या है, ये लोग ये इनको क्या लगता था कि पब्लिक थोड़ा नॉर्मली है, लोग बेवकूफ़ तो हैं ही। मैं तो खुला बोलता हूँ, जो रिटेलर Mama Earth का आईपीओ भर रहे हैं वो सब बेवकूफ़ हैं।
हम्म
मैं आपको बताता हूँ क्यों। एक एग्जाम्पल नहीं, ऐसे छत्तीस एग्जाम्पल हैं। अगर आप देखोगे दो हज़ार सोलह से पहले के आईपीओस को, तो वहाँ पे वो आईपीओस इतनी बैडली तरीके से हिट नहीं होते थे, घुमा फिरा के दो चार साल में रेट आ जाता था।
हम्म
लेकिन यहाँ पे जब से स्टार्टअप का लॉन्चिंग हुआ है तब से प्रॉब्लम है, राइट। अगर आप देखोगे जोमेटो का, तो जोमेटो ये बड़ी बड़ी कंपनियाँ पचास पचास हज़ार करोड़ के वैल्यूएशन पे आती हैं, जो कि रेवेन्यू जनरेट करती हैं दस दस हज़ार पंद्रह पंद्रह हज़ार करोड़ और something like above five thousand crore. लेकिन इनका जो एक्चुअल प्रॉफिट होता है वो तो माइनस में होता है।
हम्म
ढाई सौ करोड़ का लॉस, तीन सौ करोड़ का लॉस, चार सौ करोड़ का लॉस, आठ सौ करोड़ का लॉस। ये कंपनियां एक रुपया कमाने के लिए सौ सौ रुपये खर्च कर देती हैं, सात सात सौ रुपये खर्च कर देती हैं। अभी मुझे ध्यान नहीं है, एक इससे पहले क्रेड क्रेड करके बहुत बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हाइप हो रहा था और लोगों को उसका भी आईपीओ आने की बातचीत चल रही थी।
क्रेड क्रेडिट कार्ड, हम्म
वेन तो मैंने थोड़ा क्रेड के बारे में रिसर्च किया और उसका टारगेट मार्केटिंग कहाँ हो रहा था पता है? ऐसी जगह जहाँ पर लॉकडाउन के बाद लोग एक्टिव हुए थे, ऑनलाइन गेमिंग।
ऐसे लोग जहाँ पर गेमिंग खेल रहे हैं, अननेसेसरी रिवॉर्ड बोनस पाने के लिए उनका वहाँ पे एक एडवर्टाइज आ रहा था। तो ये एक तरीके का टेक्निक है आपको इन्फ्लुएंस करने का। वो लोग एक रुपया कमाने के लिए सात सौ रुपये खर्च करते थे। सिमिलर लाइक का पेटीएम भी इसी तरीके की टेक्निक यूज़ करता था। पेटीएम ने भी बाद में अपने खर्चों को कंट्रोल करना स्टार्ट किया। आई इन, इन लोगों ने स्पॉन्सरशिप कर दी कि क्रिकेट की में स्पॉन्सरशिप भी कर रहे थे।
हम्म
I don't know कि कौन सी लीग या कौन सा टूर्नामेंट किया था, उसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, बट they are doing. और क्या होता है कि अगर जब आपकी मंशा ये है कि मैं एक रुपया कमाने के लिए सौ रुपये या पाँच सौ रुपये खर्च करूं, तो आप सोचो एक बात कि आप जो ये पैसा ला रहे हो, ये आपका तो पैसा है नहीं, एंजल इन्वेस्टर का है, right?
हम्म राइट।
Who is giving the advice? Angel investor he giving the advice कि आप इस तरीके से मार्केटिंग करो। आज आप मेरे साथ कोई कंपनी रन करो, बस हमें जैसे तैसे दो साल तक तीन साल तक बिजनेस रन करना है, मैं आपको एक इन्वेस्टर के पास ले चलूँगा।
हम्म
वो कहेगा मैं आपके बिजनेस में पैसा लगाने के लिए तैयार हूँ, वो आपका बिजनेस मॉड्यूल देखेगा, बिजनेस वही सेलेक्ट करेंगे जो उसकी रिक्वायरमेंट में, राइट।
रिक्वायरमेंट के हिसाब से।
तो वो पैसा लगाएगा, उसके बाद वो क्या बोलेगा हमसे कि अब मैं आपको बताऊंगा कि आगे आपको क्या करना है। You start doing the same process जो आप पहले करते आ रहे हो, बट नेक्स्ट क्वार्टर से हम लोग ये टेक्निक्स को फॉलो करेंगे,
सर एक क्वेश्चन ये भी है, एज you know कि गज़ल जी अभी शार्क टैंक में थे, तो शार्क टैंक में इन्होंने काफ़ी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट की।
राइट राइट।
सो मैं एक चीज़ जानना चाहूँगा कि अगर मामा की रिपोर्ट के हिसाब से ये कंपनी अगर प्रॉफिटेबल ही नहीं है, अगर आप पिछले तीन साल की रिपोर्ट देखो तो कभी माइनस फोर्टीन हंड्रेड करोड़, फिर फोर्टीन करोड़ का प्रॉफिट है ना, तो कम से कम चालीस पचास करोड़ तो ये इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं शार्क टैंक पर आकर, तो वो पैसा कहाँ से आ रहा है?
हम्म हम्म देखो मैं आपको बताता हूँ, हो सकता है मैं गलत हूँ। पहली बात कि शार्क टैंक पर ये खुलेआम जो फंडिंग चल रही है, पहली बात तो ये उतनी रियल नहीं है जितनी दिखाई जा रही है।
हम्म
फंडिंग होती है बट इन लोगों की उतनी फंडिंग नहीं होती। अगर ये बोलते हैं एक करोड़ रुपए हमने लगाया तो एक्चुअल अमाउंट इन लोगों का एक करोड़ नहीं होता, पहली चीज़, ठीक है।
ओके।
वो कैसे होता है, क्या होता है, ये होता है। हाँ, ये पर्सनली उस बिजनेस में कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात, शार्क टैंक पर अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, अगर कोई कंपनी दस लाख, बीस लाख, पचास, तीस लाख तक का रेवेन्यू जनरेट करती है साल भर में, तो ये उसको ख़राब बोल दे रहे हैं।
हम्म
और वहीं कंपैरिजन में इन लोगों का कंपनी साल भर में लॉस करती है अबो हंड्रेड करोड़, तो ये उसको अच्छा बता
अच्छा बोल रहे हैं।
दें। शार्क टैंक पर पिछले साल एक फूलों का बिजनेस करने वाली एक लेडी आई थी, उसने फूलों की मार्केट को भापा।
हम्म
One of the biggest business in all over the world वो है फूलों का।
हम्म।
क्योंकि लोगों में आस्था बहुत है, राइट।
आस्था बहुत।
तो उन्होंने उसके उसको भी इस तरीके से निगलेक्ट किया, बट उनमें से एक शार्क ऐसा था जिसने उसके अंदर पैसा लगाया। तो बेसिकली क्या है, आज मैं आपकी कंपनी में दो करोड़ रुपए लगा रहा हूँ, अगर आपका बिजनेस अच्छा है तो मुझे आपको आइडिया देने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं आपको मार्केटिंग ट्रिक बता सकता हूँ।
हम्म
और जो जैसा मैं पहले सबसे बोलता हूँ, एक यूज़र का प्रोडक्ट के साथ जो एक इको फ्रेंडली वे होता है ना, वो इको फ्रेंडली वे तब तक सही रहता है जब तक एंजल इन्वेस्टर बीच में आकर अपनी टांग नहीं अड़ाता, जब तक वो आपको मैनिपुलेशन करना नहीं चाहता। इवन अगर मैं बात करूं तो वरुण जी और जो उनकी वाइफ हैं गज़ल जी, इन लोगों को बाहर से फंडिंग लेने की ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि सत्यानाश कर दिया इन लोगों ने इनके साथ मिलकर कंपनी का, ओवर वैल्यूएशन करवा दिया, क्योंकि इन्हें लगता था जोमैटो को मिल गया,
हम्म
पेटीएम को मिल गया और नायका को मिल गया तो हमें भी मिल जाएगा।
और इवन की इनके एसेट्स ही एक हजार कुछ करोड़ के ही हैं।
यार अभी आपने थोड़ी दिन थोड़ी देर पहले आपने पूछा कि वैल्यूएशन पहले हायर I थी छब्बीस लगभग पच्चीस हज़ार करोड़, चौबीस हज़ार करोड़, तो उनमें पता है कुछ इन्फ्लुएंसर ने इनके ऊपर उंगली उठाया।
हायर I थी, राइट, चौबीस हजार करोड़। हम्म
अच्छा हुआ उन इन्फ्लुएंसर ने उंगली उठाया, क्योंकि उन्हीं के जरिए वो आईपीओ वहाँ पे कुछ टाइम के लिए बंद हो गया और इन्होंने राइट टाइम आने का वेट किया दिवाली पे।
पॉज हुआ, वेट किया।
अक्सर लोग दिवाली पे नए इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है, लोग इधर उधर बिजी रहते हैं तो रिसर्च भी नहीं कर पाते, तो ये बेस्ट टेक्निक होता है। अभी क्या है कि इन लोगों ने जो चौबीस हज़ार करोड़ का जो वैल्यूएशन किया, इनको ये अच्छे से पता था, इन्होंने ग्रे मार्केट के अकॉर्डिंग किया।
हम्म
रिसेंटली बात करें तो जियो फाइनेंशियल लॉन्च हुआ, उसका grey market can you assume क्या रेट था? Above thousand.
Right,
और लिस्ट कहाँ हुआ?
टू फिफ्टी नियर बाय और हाईएस्ट गया टू सिक्सटी five,
तो रातों रात ग्रे मार्केट वालों का तो पैसा डूब गया।
राइट,
तो इसी तरीके से जब नायका का आ रहा था तो नायका वाले का भी ग्रे मार्केट प्राइस ऊपर था, जबकि नायका ने उसी प्राइस पे लिस्ट कर दिया था, राइट। अब इसका तो लिस्टिंग प्राइस ही इतना है, वो बोलते हैं ना कि दूध का जला छाछ को भी फूक फूक कर पीता है, तो एग्जैक्टली यही है।
three zero eight three two four. फूक फूक कर पीता है। हम्म
ये लोग समझ गए थे कि पहले ऐसा इंसिडेंट हो चुका है और चौबीस हज़ार करोड़ की वैल्यूएशन लाकर हमने मार्केट में गलती कर दी, सब लोग हमारी तरफ उंगली उठाने लग गए, let's cool down this matter.
But don't you think sir, चौबीस हजार करोड़ एक टाइम पे शो कर कर चौदह हजार करोड़ माइनस करना तो एक बहुत बड़ा अमाउंट है।
और अब कितने में आ रहे हैं, राइट। तो अब आप ये सोचो दस हज़ार करोड़ कहाँ गए?
चौदह हजार करोड़ सर.
चौदह हजार करोड़ रुपए कहाँ गए? ये चौदह हजार करोड़ हवा में थे, ये कहीं थे ही नहीं। ये थे आपकी होप, ये थी इनकी मार्केटिंग ट्रिक जो आपके दिमाग में इन्होंने घुसा दिया है और सेलिब्रिटी को यूज़ करके ये प्रोडक्ट को इम्प्रूव कर दिया है आपकी नज़रों के आगे।
राइट.
हालांकि प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, बट सौ रुपये की चीज़ को अगर आप हज़ार रुपये में बेचोगे तो मैं क्या बोलूँगा?
So we can say, जैसे आजकल के टाइम पे बोलते हैं कि सब कुछ बिकता है, इमोशन, होप, नाते, रिश्तेदार, तो जो ये चौदह हजार करोड़ का अमाउंट था ये कहीं ना कहीं उसकी प्राइस था।
बात सब यस। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, सबसे पहले कौन बिका? सबसे पहले बिका इन्फ्लुएंसर। उसने अपना फीस लिया और लोगों को वही घिसी पिटी चीज़ें बता दी जो कंपनी ने डेटा प्रोवाइड। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया में मोस्ट ऑफ the persons को वैल्यूएशन का अंदाज़ा ही नहीं है कि कैसे निकालते हैं और होता क्या है।
होता क्या है, राइट
उन्होंने बोल दिया चौबीस हज़ार करोड़, मैंने मान लिया चौबीस।
right.
Can you believe it कि जो कंपनी पचास पचास हज़ार करोड़ रुपए की वैल्यूएशन लाती है, अगर तुम उनकी जाके एक्चुअल में एसेट या जो भी इन्वायरमेंट या फ्यूचर फोरकास्टिंग जिसको बोलते हैं, वो थ्री एक्स फोर एक्स होता है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं मानते हम लोग।
hmm right hmm
यार पचास हज़ार करोड़ की वैल्यूएशन लेके आने वाले की एक्चुअल वैल्यूएशन तो पाँच करोड़ भी नहीं मिलेगी, फिर भी पचास हज़ार करोड़, कई बार सौ करोड़ भी नहीं मिलेगी, है ना।
hmm
But their idea, their expenses, सौ करोड़ रुपए उन्होंने मार्केटिंग में खर्च कर दिए, then they are start doing the same thing कि यार हमारी कंपनी की वैल्यूएशन हजार करोड़ है क्योंकि हमने सौ करोड़ रुपए तो मार्केटिंग में लगा दिया।
मार्केटिंग में लगा दिए, राइट।
यार आपने सौ करोड़ रुपए मार्केटिंग में लगा के अगर दस पंद्रह करोड़ रुपए कमाए तो आपने क्या करा? नब्बे करोड़ रुपए हमेशा आपके ऊपर डेप्ट ही तो रहा। अब सोचो आप इस बिजनेस को दस साल रन करते हैं, अभी थोड़े टाइम पहले कोविड के दौरान में और इसमें एक डेटा आया था जिसने स्नैपडील ने एट पार क्रॉस किया था। When I was in the college two thousand eight और नाइन नाइन राइट, तब मैंने स्नैपडील से मैंने वो किया था, तो यानी दस और चार बारह या तेरह साल बाद आके उन्होंने एट पार पर आई। तब तक उन्होंने करोड़ों रुपए सेटल्ड कर दिए।
समझो, जो ममा अर्थ का दस हजार करोड़ रुपए का ये लोग वैल्यूएशन बता रहे हैं, बता दूं कितना वैल्यूएशन है इसका?
प्लीज।
देखो, हर कंपनी का बंदा बैलेंस शीट में झोल झाल करता है। बैलेंस शीट में इनका एसेट कितना दिखाया है? हजार करोड़ समथिंग है।
हजार करोड़ के आसपास, राइट।
चलो मैं मोटा मोटा पकड़ लेता हूँ और दो दो सौ तीन सौ करोड़ रुपए का ऊपर नीचे कर लो, हालांकि इतना नहीं होगा बट फिर भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। इस कंपनी का actual value not more than six hundred और सेवन हंड्रेड करोड़ के ऊपर है। मैं आपको इस बात की लिखित में गारंटी दूंगा।
सिक्स हंड्रेड
यस, आप सोचो, जो प्रोडक्ट अभी देखते जाओ कहाँ लिस्ट हो रहा है ये तीन सौ पे।
तीन सौ पे,
मैंने मैंने क्या बताया आपको, टेन एक्स नीचे, ट्वेंटी एक्स नीचे बताया, राइट।
छः सौ टेन एक्स नीचे, राइट।
ये तीन सौ रुपये पे जो आज लॉन्च हो रहा है, एक साल बाद मैं लोगों से बात करूंगा जब ये सौ रुपये आ जाए।
होपफुली गाइज आपको मामाअर्थ के लिस्ट होने के बाद का प्राइस शायद अंदाज़ा मिल गया होगा, but we are not recommending कि हाँ।
मैं स्ट्रिक्टली बोल रहा हूं, ममा अर्थ के प्रोडक्ट यूज करो, लेकिन ये वो ममा नहीं है जो मदर इंडिया बन जाए। ये मामा कंस है, तुम्हें मारेगा और धोएगा पकड़ के। अगर बनना चाहते हो कृष्ण तो फॉलो करो मेरा मार्गदर्शन। और आज मैं बताने वाला हूँ वो आईपीओ का एक रियलिस्टिक वे जिससे आपको ना कुछ वैल्यूएशन का पता है, ना कुछ पता है, ना कुछ पता है। फॉलो the फंडा। वीडियो के एंड में मैं ज़रूर बताऊंगा, बने रहिए।
एक चीज़ ये भी है, अभी जो भी हमने इस चीज़ के ऊपर रिसर्च किया, ठीक है, अभी तक ये समझ में आ रहा है जैसे आपने गाइड किया कि हमें अभी इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए।
राइट, बिल्कुल नहीं करना चाहिए, नो डाउट।
तो और भी आप कुछ ऐड ऑन करना चाहोगे पॉइंट्स कि इनका जो आईपीओ ला रहे हैं,
यार देखो, इनका एक मर्चेंट बैंकर है, इनका ही नहीं सबका है वो मर्चेंट बैंकर। उस मर्चेंट बैंकर की के साथ चार लोग और हैं, चार पांच लोग और हैं। They are associated with lot of firms जो जिन लोगों का आईपीओ लाते हैं।
right,
रिसेंटली उनके सत्रह आईपीओ ऐसे थे, सत्रह से इक्कीस, जिनमें price band issue listing price से कम लॉन्च हुआ है मार्केट में, राइट। पहला डिसएडवांटेज। और दूसरा डिसएडवांटेज क्या है कि इसका ओवर वैल्यूएशन इन्होंने जो एक्चुअल में अगर देखोगे आप ममाअर्थ, जैसे हम लोग investing को कैसे करते हैं, किसी स्टॉक को सस्ता या महंगा कैसे पता चलता है, आप बताओ।
मोस्टली पी रेशो देखकर या उस पर कितना सेल्स है, सेल्स ग्रोथ कितनी है ईयर बाय ईयर।
राइट। देखो अभिषेक, आपने पहला शब्द तो बहुत ऐसा बता दिया कि जहां सब लोगों की नज़र है, दूसरे शब्द में किसी की नज़र नहीं जाती, राइट।
हम्म नजर जाती है पी रेशो पे, नजर नहीं गई होगी, राइट,
तो P ratio is not all about कि आपको सारा कंपनी का सबसे बड़ा ज्ञान उसमें दे दो, लेकिन एक चीज़ समझ लो कि पी रेशो सेल्स का ग्रोथ का डबल ट्रिपल हो चलेगा, राइट।
उसमें।
ये मैंने एक्चुअल में बहुत बड़ी टेक्निक बता दी, बट फिर भी मैं आपको फिर बताता हूँ कि पी रेशो इसका सत्रह सौ है, नायका से लगभग टू लगभग फाइव सेवन एक्स ज़्यादा, ठीक है, टेन एक्स भी हो सकता है, एक्चुअल रिमेंबर नहीं है because I don't work on the data, I don't believe on कि मैं हमेशा तैयार होकर जाऊं।
हम्म हम्म
नेचुरल कंटेंट और नेचुरल नॉलेज ना आप उसी से ले सकते हो जो रियलिस्टिक वे में उसको भापा हो, राइट। तो मैंने आईपीओ को इस तरीके से भापा हुआ है। मेरे फादर ने कुछ आईपीओ में ऐसा पैसा लगाया कि वो आज भी रेट नहीं है। Then I found only one proper trick for selecting the best I P O. कौन से आईपीओ में पैसा लगाना है, कौन से में नहीं लगाना, राइट। और most of the important thing कि मैं हमेशा उस आईपीओ में जिसमें पैसा लगाता हूँ, हमेशा पहले उसके प्रोडक्ट्स को देखता हूँ, उसके कॉम्पिटिटर को देखता हूँ, कॉम्पिटिटर की क्या वैल्यू है और ये क्या वैल्यू मांग रहा है, यहीं छुपा हुआ है सब कुछ।
बट सर मामाअर्थ के अकॉर्डिंगली जो ये प्रोडक्ट्स बना रहे हैं, ऐसा तो पूरे वर्ल्ड में ही नहीं है कोई, राइट? मतलब कॉम्पिटिटर्स हैं बट किसी हद तक हैं अकॉर्डिंग टू देम कि ऐसा कोई है नहीं या,
यार देखो, प्रोडक्ट बहुत बनाने वाले हैं।
हम्म
पहली बात मैं आपको बता देता हूँ, ममाअर्थ खुद कोई प्रोडक्ट नहीं बनाती, उसका मैन्युफैक्चरिंग डिफरेंट है।
नहीं बनाता।
जो मैन्युफैक्चर ममाअर्थ के लिए बनाता है, ऐसा ही प्रोडक्ट वो और भी चार पांच कंपनी उसके लिए बनाता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की। और ममाअर्थ के अलावा एक और है एक प्रोडक्ट, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, एक, एक्रो क्रिएट करके ऐसा कुछ है, वो मेरे घर पर वो रिसेंटली आया है। ममाअर्थ का अनसोल्ड हो गया था, तो वीडियो के कमेंट में मैं तुमको दूंगा, तो तुम लोग उसका नाम ज़रूर लिखना, because that is also a best product बच्चों के लिए, ठीक है, और बड़ों के लिए भी है वो, तो वो अच्छा प्रोडक्ट है। मुझे ऐसा लगता है ममाअर्थ और दोनों का जब क्वालिटी मैंने देखा था, दोनों का मैन्युफैक्चर एक है,
हम्म ओके,
और कहीं ना कहीं उसका मैन्युफैक्चरिंग उससे अच्छी है, पैकेजिंग भी अच्छी है, क्वालिटी भी अच्छी है, और पैसा उससे कम ले रहा है, राइट। तो आप सोचो, मार्केटिंग बढ़ने से प्रोडक्ट की कॉस्ट भी बढ़ेगी, बड़ी बड़ी इन्फ्लुएंसर से कराने से तब भी कॉस्ट बढ़ेगी।
राइट राइट,
इससे अच्छा तो यार आप लोग स्पोर्ट्समैन को स्पॉन्सरशिप दो ना,
बिल्कुल।
आप लोग क्यों सेलिब्रिटी के पास जाते हो?
आप ओलंपिक में जीतने वाले वो स्पोर्ट्समैन को दीजिए। अरे आप आप सेलिब्रिटी को पाँच सात करोड़ रुपए या दो तीन करोड़ रुपए देते हो, अरे आप अच्छा काम करो। आप देश में बहुत सारे क्रिकेटर्स हैं, फुटबॉल प्लेयर्स हैं, अंडर टीम है, अरे उनको करो, उनको भी पहचान मिले। प्रोडक्ट तो आप, लेकिन आप लोग को आप लोग सेल्फिश हो, आप लोग मार्केट में सिर्फ पैसा कमाने के लिए आते हो और रिटेलर को लूटने के लिए आते हो। लेकिन ऐसा तब तक ही चलेगा जब तक रिटेलर को नॉलेज नहीं है, और जिस दिन उसको नॉलेज आए ना, उस दिन आपके आईपीओ को लात मार के इग्नोर कर देगा। तो ध्यान रखना मेरी बात, ये अभिषेक जी, ये एक बहुत बेस्ट पॉइंट है। इतना सब बातचीत करने के बाद हो सकता है कुछ लोगों को बोरिंग लगे, कुछ को वो लगे, बट मेरी बात ध्यान से सुनना।
राइट।
जो मैंने बताया ना पूरे यूट्यूब पर इस बारे में, मामा अर्थ के आईपीओ के बारे में आपको कोई नहीं बताएगा। मेरा स्ट्रिक्टली नो है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, नो है। ये सौ रुपये आएगा तब लेना है। अगर इसने अपना मैन्युफैक्चर चेंज किया, पहली चीज आपको इसके मैन्युफैक्चर पे ध्यान रखना है। इससे इसने अगर मैन्युफैक्चर चेंज किया तो आपने छोड़ देना है इसको। हर एक बंदा उस तरीके का प्रोडक्ट नहीं बना सकता। जो आज ये प्रोडक्ट बना रहा है सनस्क्रीन लोशन, जो ये उत्पम वो क्या बोलते हैं बच्चों के लगाते हैं ना, उपटन होता है है ना, वो होता है, वो भी इसका बहुत अच्छा क्वालिटी का है।
हम्म
फिर ये आजकल जो डी टेन है ना, डी टेन टाइप के ये बहुत अच्छे प्रोडक्ट बनाते हैं। और भी ये कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में भी आ रहे हैं, तो ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा कि ममा अर्थ ख़राब है, ममा अर्थ के प्रोडक्ट ख़राब नहीं है, बस।
सर इनके इनके अकॉर्डिंगली इनका जो पेटेंट है, राइट, वो अपने जहाँ से ये प्रोडक्ट बनवा रहे हैं उन पर नहीं है। तो अगर इन बिटवीन हमें न्यूज़ मिलती है कि इन्होंने अपना वो पेटेंट कर लिया है,
हाँ, तो देखो अगर इन्होंने पेटेंट कर लिया, और ये भी हो सकता है ये जो इंक्रीमेंट्स यूज़ करते हैं या ये जो भी टेक्निक, ये जो भी रेसिपी जिसको बोलते हैं बनाने का एक तरीका, वो जो है उसको पेटेंट करा लेते हैं, और फिर उस मैन्युफैक्चर जिससे ये कराते हैं
हम्म हम्म
वो सेम रहता है, तो तो मैं इस प्रोडक्ट की तरफ जाऊंगा सौ रुपये के आसपास, ठीक है।
सौ रुपये के आसपास।
मैं इसको एक्चुअल में सही बताऊं तो सत्तर रुपये से लेके पचास रुपये तक की रेंज में मैं इसको लेना स्टार्ट करूँगा जब ये अंडर वैल्यू हो जाए।
गाइज आप देख सकते हो सर के अकॉर्डिंगली इसका जो आईपीओ प्राइस है three zero eight to three twenty four के रेंज में सर ने कितने प्राइस का डिफरेंस दिया है, फिफ्टी टू सेवेंटी, कि आपके अकॉर्डिंगली पचास से सत्तर प्राइस के बीच में इसका अच्छी इन्वेस्टमेंट बनती है लॉन्ग टर्म के लिए, वो भी।
मैं तभी करूँगा इसको। और मैं खुला बोलता हूँ, अगर आप बोलते हो मेरा ट्रेड लिखवा लो, आप आईपीओ जितने में प्राइस पे लिस्ट होगा मैं उससे लेके अगले तीस दिन तक बेचूंगा।
मैंने क्यों तीस दिन बोला Abhishek ji? Thirty days is the limit for exiting the जो बड़े बड़े प्लेयर्स होते हैं उनके लिए, राइट, जिनको ज़रूरत से, जिनको बल्क क्वांटिटी में आईपीओ इशू होता है।
हम्म
तो ये उनको निराश नहीं करेंगे। ये आईपीओ अंडर लिस्ट शायद हो सकता है, शायद, बट ये भी हो सकता है ये उस दिन आईपीओ बीस पच्चीस परसेंट प्लस में भी खुल जाए या उस दिन हो जाए। I am not talking about कि एक दिन का गेम।
सो मतलब आप ऑडियंस को एक स्ट्रैटेजी दे रहे हो कि अगले तीस दिन तक मैं सिर्फ बेचने का सोचूंगा।
रीजन बता दिया,
हम्म
तीस दिन के बाद एक गेम प्ले करना है, वो मैं आपको बताऊंगा अभिषेक, कैसे करना है वो बताऊंगा। लाइफ में इसी तरीके के अगर आईपीओ और भी आते हैं तो क्या करना है। अगर किसी भी आईपीओ को जानने की क्यूरियोसिटी हो कि वो क्या करते हैं क्या नहीं करते, मैं कहता हूँ forget about all this thing. दो चीज़ों पे ध्यान रखना है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, वहाँ पर पैसा लगाना है अगर कोई आईपीओ आता है। दूसरा IT का कोई आईपीओ आता है उसका लगाना है। तीसरा गेमिंग का लगाना है। चौथा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स का लेकर आना है। पांचवा ऐसी मैन्युफैक्चरिंग चिप बनाने वाली कंपनीज को लेकर आना है जो कि ऑटोमोबाइल्स के लिए हो, जो कि मोबाइल के लिए हो। ऑटो एंसिलरीज के कोई भी आईपीओ आता है तो उनको मिस नहीं करना।
हम्म
केमिकल का कोई आता है उनको मिस नहीं करना, क्योंकि आपको नहीं पता केमिकल कहाँ कहाँ यूज़ होता है, कौन सा केमिकल वो बनाती है उसकी रिसर्च करो, वो कहाँ कहाँ यूज़ होता है, राइट। दूसरा, ये सब चीज़ें जानने के बाद दूसरा पॉइंट आता है, यार ये सब चीज़ें होने के बाद भी आपका कोई ना कोई दाव खराब हो सकता है क्योंकि ओवर वैल्यूएशन कर ली।
ओवर वैल्यूएशन,
तो अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कौन सा आईपीओ लेना है, वो लिस्ट मैंने अभी जो बताई, वीडियो को ध्यान से सुनना, आराम से बंद कमरे में थर्टी मिनट आराम से इस पूरी वीडियो को सुनना। आईपीओ का पूरा ज्ञान इसी में छुपा हुआ है, राइट।
राइट।
कौन सा सेलेक्ट करना है ये मैंने बता दिया, कौन सा नहीं करना है ये भी सुन लो। पहला, गवर्नमेंट का कोई भी आईपीओ आए नहीं करना। जैसे मैंने स्ट्रिक्टली एल आई सी का नो बोला था, उसके बाद उससे वो उस दिन से ऊपर आया ही नहीं है, ठीक है। जो लोग मुझे पर्सनली जानते हैं उनको पता है कि मैंने खुलेआम बोल दिया, जिससे मुझे प्रॉब्लम भी हो गई थी, but I don't care all this thing.
हम्म
मैं लोगों को जागरूक कर रहा हूँ, ना कि इन्फ्लुएंस कर रहा हूँ, ठीक है।
राइट।
मैं कोई प्रोडक्ट नहीं बेचता हूँ, मैं कोई मार्केटिंग नहीं करता हूँ। अभिषेक, तुम्हारे माध्यम से मैं लोगों को ये बताना चाहूँगा कि आज इन्फ्लुएंसर वो इन्फ्लुएंसर नहीं है जो पहले के लोग इन्फ्लुएंसर होते थे। इन्फ्लुएंसर का मतलब क्या है कि आपको मैं प्रेरित करूं या आपको ऐसा आपके लिए इंस्पिरेशन रोल बनूं कि आप मेरी तरह बनने की कोशिश करें।
प्रेरित कर रहा हूँ।
आज उल्टा हो गया, ठीक है। दूसरा कि हर बंदा हर इन्फ्लुएंसर को उसी नज़रों से देखता है। जब आपने अपने गुरु के अंदर ही स्कैमस्टर ढूंढ लिया तो आपको ज्ञान देगा कौन? क्या आपको ये बड़े बड़े शार्क टैंक पे आने वाले लोग ये देंगे ज्ञान? ज्ञान तो आपको हमारे जैसे ही लोग देंगे, लेकिन आप उनमें से चूज करो, राइट पर्सन को फाइंड करो, that is the right way. तो अब हम आते हैं स्ट्रेटजी के ऊपर। आपको थर्टी डेज प्योर वेट करना है। जिस दिन आईपीओ का लॉन्चिंग प्राइस होगा उस दिन से लेके अगले तीस दिन तक उसके अंदर कुछ नहीं करना। मैं कभी भी अभिषेक कोई भी आईपीओ नहीं फिल करता हूँ सिवाय IT के और सिवाय गेमिंग के, राइट, कभी भी नहीं करता, ठीक है।
राइट, हम्म गेमिंग के,
मेरे पास क्योंकि एक रीज़न है, इस वीडियो के माध्यम से मैं सारी चीज़ें नहीं बता सकता क्योंकि कुछ चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड होती हैं, कॉन्फिडेंशियल थिंग है। मैं सिस्टम्स में हूँ तो सिस्टम्स की बातें भी जानता हूँ, राइट। तो हमें थर्टी डेज तक कुछ नहीं करना। अब आ जाता है थर्टी डेज के बाद वाला फेज, राइट। थर्टी डेज यानी वन मंथ, मैं वन मंथ की बात कर रहा हूँ, not a trading days की बात है ना।
हम्म
अगर बात करते हैं ट्रेडिंग डेज की, राइट, तो मैं बात करता हूँ, चलो थर्टी ट्रेडिंग डेज ही ले लो,
राइट,
क्योंकि मैं बोलता हूँ थर्टी डेज के बाद हमें एक्शन लेना है फोर्टी फाइव डेज बाद।
you mean one point five month, तब तक वेट ही करना है।
yes, तब तक वेट करना है। आंधी आए, तूफान आए, तुम्हें कुछ नहीं बोलना है।
सर आप कुछ हमारी ऑडियंस को ना गाइड करो, आईपीओ लिस्ट होते ही आईपीओ भाग रहा होता है और ये उसी में एंट्री ले लेते हैं।
यार ये एक टेक्निक है, इस टेक्निक को मैं ओपनली रिवील नहीं कर सकता, but I will give you the hint, right.
hmm hmm
सबसे पहले इसको समझते हैं फोर्टी फाइव डेज वाली स्टोरी को। तो फोर्टी फाइव डेज वाली जो स्टोरी है इसको मैं बोलता हूँ फॉर्मूला इलेवन, राइट। ध्यान से सुनना इस बात को, आपको थर्टी डेज कुछ नहीं करना है। नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में आपको क्या करना है, जो भी आईपीओ आए थे पिछले छह महीने के दौरान में चेक करना है क्या वो लिस्टिंग प्राइस जो हुआ था उससे ऊपर है या नहीं है।
नहीं है,
अगर फोर्टी फाइव डेज के दौरान में वो नहीं होते तो हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। अगर वो होते हैं तो हम क्या करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे, राइट।
इन्वेस्ट करेंगे, ओके,
मान लो फोर्टी फाइव डेज के बाद भी नहीं होता तो forty five days into two,
multiply करना है मतलब,
नब्बे नब्बे दिन बाद हम फिर आएंगे, फिर चेक करेंगे, जो आईपीओ फोर्टी फाइव डेज में नहीं आए वो अगर नब्बे दिन में ऊपर आते हैं तो हम उधर भी इन्वेस्ट करेंगे।
ओके,
आप जाकर देख लो माइंड ट्री, जाकर देखो हैप्पीएस्ट माइंड, आप फेक वाला देखो L I C, Zomato, R power जिसने सबकी लुटी है दुबई, पेटीएम, आप नायका,
पेटीएम,
और और भी एक्स वाई जेड आप जो भी ले सकते हो।
जोमेटो,
डी मार्ट का I P O जाकर देखो, आंखें खुल जाएंगी, राइट। जैसा आपने पूछा मुझसे कि सेम डे में क्या करें, तो सेम डे में मैं एक ही चीज़ बोलता हूँ, ताकतवर को ताकतवर बनाओ,
I R C T C. हम्म ये आपका एक मोटो है, मतलब एक ये आपका लोगो है कि ताकतवर को ताकतवर बनाओ और कमज़ोर को कमज़ोर।
कमज़ोर को कमज़ोर। अरे जिस I P O में दम होगा ना, उसको मार्केटिंग करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ऐसे मार्केट में भी बहुत सारे लिस्ट होते हैं और चलते हैं, मार्केटिंग करते हैं क्या?
हम्म नहीं
अच्छा देते हैं। किसी I T का मार्केटिंग होते हुए देखा है टी वी में?
नहीं,
क्यों? सब लोगों को I T की ज़रूरत है, उसको ज़रूरत ही नहीं है मार्केटिंग की।
They already know कि उनमें स्ट्रेंथ है खुद से इम्प्रूव करने की।
They have strong product और उन्हें पता है हमारी हमारी जो ऑडियंस है ना, टारगेट ऑडियंस है, जो कस्टमर है, वो हमें छोड़ के नहीं जाएंगे। सर्विस इंडस्ट्री का कोई भरोसा नहीं होता।
हम्म
सर्विस इंडस्ट्री में आपका कॉम्पिटिटर आएगा तो आपको मारेगा वो, राइट। एन एस डी एल का आने वाला है, खुला बोलता हूँ, भरो, एक एक बंदा दस दस अकाउंटों में भरो।
राइट।
वो आपका अक्सर लोग मेरे से ईमेल में क्या पूछते हैं अभिषेक सर, आइसर मोटर वाला शेयर बताओ ना, <clears throat> sir Bajaj finance कैसे बढ़ गया वैसा बताओ ना, हनु हनूट वाला बताओ सर, अतुल वाला बताओ। मैं उनको एक ही बात बोलता हूँ, follow ideology and think about the monopoly.
Like I R C T C
Monopoly, उसके अलावा कोई नहीं है उस मार्केट में। I R F C कोई नहीं है, सी डी एस एल कोई नहीं है, कैम्स म्यूचुअल फंड ये ले लो वो ले लो फलाना ढिंका सब कर रहे हैं।
कोई भी नहीं है, बी एल एस इंटरनेशनल।
अरे तुम वो ले लो, म्यूचुअल फंड तो चल ही रहा है ना आगे। इंडिया में अभी चार परसेंट चार फोर पॉइंट फाइव लोग मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। अगले दस साल बाद ये अगर आठ परसेंट हो गया तो do you really think कि स्टॉक का क्या वैल्यू हो जाएगा? B S C B S E का, सी डी एस एल का क्या हो जाएगा? यहाँ से ट्वेंटी थर्टी फोर्टी एक्स हो जाएंगे। यार इनके अलावा कोई करता ही नहीं है, राइट। तो तुम्हें ऐसा नहीं होगा। और सी डी एस एल का और बी एस ई का चलने का रीज़न यही है कि एन एस डी एल का आने वाला है, राइट
तो सर एक चीज़ है, एक डाउट है मेरे मन में कि मामा अर्थ के I P O ने, इन्होंने अपने प्रोडक्ट को इतना अच्छा बनाया, आपने खुद बताया कि आप इसके प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हो और इवन कि मैंने भी अच्छे रिव्यूज़ इनके रीड किए, और इन्होंने अपनी इन्फ्लुएंसिंग मार्केटिंग में भी इतना खर्चा कर दिया, इनको एक्चुअल में ज़रूरत थी?
राइट राइट।
यार देखो, आज जो इन्होंने किया वैल्यूएशन लाने का, मैंने अभी क्या बताया था थोड़ी देर पहले कि अगर ये इतनी ओवर वैल्यूएशन नहीं लाते, ये इसको अगर पाँच हज़ार करोड़ का ले आते, सब लोग इसमें पैसा इन्वेस्ट करते थिंकिंग, क्योंकि ओवर वैल्यूएट वो नहीं जा रहे पचास हज़ार करोड़, दस हज़ार, बीस हज़ार करोड़, पच्चीस हज़ार।
हम्म
सबसे बड़ी गलती कर दी इन्होंने, चौबीस हज़ार करोड़ की फिगर दिखा दी।
फिगर दिखाकर, राइट।
ये फिगर तो ये मार्केट में और तीन चार साल बाद कर लेते। अरे तुम्हें इन्वेस्टर को एग्जिट ही कराना था तो उनको जितना अमाउंट लिया था उसे टेन एक्स करके कर देते। कंपनी तो प्रॉफिटेबल बनने में क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस कंपनी को प्रॉफिटेबल होने में पाँच से छः साल और लगेंगे, ये बन जाएगी प्रॉफिटेबल कंपनी अगर इसने अपनी टारगेट ऑडियंस को पकड़ के रखा तो, और प्रोडक्ट की क्वालिटी इसने यही रखी तो। लेकिन अगर इन्होंने प्रोडक्ट की क्वालिटी ख़राब करी तो ये दिक्कत हो जाएगी। और यही एंजल इन्वेस्टर को खतरा है, क्योंकि ये लोग उठ कर आए हैं तो कोई और भी आ सकता है।
हम्म हम्म
यार देखो, आप जहाँ आज आपका प्रोडक्ट दस बिक रहा है, खरीदने वाले तो हजारों हैं, लेकिन बिक तो दस ही रहा है।
हम्म
लेकिन अगर आपका कॉम्पिटिटर भी उसी डीलर के पास आ गया तो आपका प्रोडक्ट दस में से आठ बिकेगा, दो उसका बिकेगा। And do you know one thing, इनका सबसे बड़ा मार्केट बेचने का जो मार्केट प्लेस है वो क्या है? Amazon, Flipkart, online platform, First Cry.
online platforms.
यार प्रोडक्ट रिकमेंडेशन करके एक नाम की एक चीज़ होती है।
हम्म
अगर आपका गलती से प्रोडक्ट हो सकता है उस साइट पे सोल्ड आउट है, तो आप तुरंत अल्टरनेट पे जाओगे, और एक बार आपने अल्टरनेट ले लिया और आपको पसंद आ गया तो आप उस प्रोडक्ट के पास वापस नहीं आओगे। इसलिए मैं बोलता हूँ हमेशा प्रोडक्ट की एनालाइजिंग करना जरूरी है कॉम्पिटिटर के साथ, राइट। अब पार्ले जी कितना ही खा लो, पार्ले जी पार्ले जी ही रहे,
तो आपके पॉइंट से आ, मुझे एक पॉइंट याद आया कि इनके ही रिकॉर्ड से एक चीज़ ये भी है कि इनका रिटेनिंग रेशो इंक्रीज नहीं हो रहा, तीन साल से कांस्टेंट चल रहा है।
continuous same.
Hmm
Reason number one कि अगर आपने अभी देखा हो,
हम्म
ये आईपीओ से पहले इनका आने लग गया थोड़ा सा एड, है ना, एक साल पहले देखते हैं, जब क्रीम टाइम था ना, लॉकडाउन, तब इन्होंने वो मार्केटिंग नहीं की ज़्यादा।
एडवेड, हाँ, और उसके बाद शुरू की।
और उसके बाद ऐसे इन्फ्लुएंसर इनको वहाँ पे बहुत सस्ती कॉस्ट पर मिल जाते हैं और सब लोग इंटरनेट पे वायरल कर रहे थे चीज़ें। इनका एक वायरल प्रोडक्ट, यार ये सबसे बड़ी कमी क्या करते हैं ना, चलो मैं इन लोगों को स्कैमस्टर बोलता हूँ वैसे तो, बट आपको पता है स्कैम क्यों होता है? इन लोगों ने सिर्फ एक टेक्निक यूज़ नहीं करी। अगर मैं आपको सच्चाई बताऊं तो अक्सर आप लोगों ने देखा होगा पुराने टाइम के जो ऐड थे वो एक दिल को छूने वाले ऐड होते है ना। कैडबरी का ऐड चल रहा है, क्रिकेट मैच चल रहा है, बीच में लड़का लड़की घुस जाते हैं, राइट।
हम्म हम्म
इनका ऐड ऐसा नहीं था जो इमोशनल टच हो, जो एक माँ को ना ऐसा इमोशनल टच कर दे, यार मेरे लिए ना बेटा मेरा, जबकि जॉनसन वही थीम प्ले करता है और हिमालय भी, राइट।
जॉनसन वही करता है, हिमालय भी वही करता है। हम्म
इन्होंने नहीं किया, पहली गलती। अब भी अगर सुधर गए इस मार्केटिंग ट्रिक में तब भी आगे बढ़ जाओगे, राइट। तो ये इमोशनल टच वाला एक जो मार्केटिंग है ना, इसको बोलते हैं गोरिल्ला टच, जो एकदम जाते ही सीधा हिट होके सीधा दिल में घुस जाती है, right.
Guerrilla marketing strategy.
Maggi क्यों फेमस है?
हम्म
उसमें वो इमोशनल टच है। एक बेटा खेल के आया, बोला भूख लगे, माँ बोलते दो मिनट रुक जा बेटा, दो मिनट में लाया, राइट। या अलग अलग तरीके के एड्स हैं देखो मैगी के लिए, दो मिनट रुक सकते हैं, सर के बल चल सकते हैं।
हम्म
इसका मतलब ये है कि यार इतने मैगी बनने, इतने हम कोई भी उल्टा उल्टा काम कर लें, दो मिनट में तो मैगी बन के रेडी हो जाएगी। यार क्या दो मिनट में मैगी बनती है? नहीं बनती ना। मैं कहता हूँ बढ़िया टेस्टी मैगी बनाना है ना, कम से कम दस से बारह मिनट लगती है। फिर भी दो मिनट के चक्कर में वो प्रोडक्ट कहीं ज़्यादा बिकता है। और नेस्ले का सबसे ज़्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट ये है, जिससे सबसे ज़्यादा हायर रेवेन्यू जनरेट हो, राइट। प्रोडक्ट एनालाइजिंग सीखना पड़ेगा बॉस। वो सीख लिया तो सब सीख लिया, वरना जो सीखा सब खो पाए। वो बोलते ना, खोआ पाया संपर्क करें।
हम्म
तो यहाँ पे ना investing में भी यही है, जो आपने पाया वो खो दोगे।
उसको बचा कर कैसे रखना है,
हाँ, अरे बेवकूफ़ हैं ये लोग जो तरह तरह की वीडियोस को देखते हैं। और सबसे बड़ी बात कि एक वीडियो में अच्छा कंटेंट मिल रहा है या नहीं मिल रहा, वो उसको सिर्फ तीन या चार मिनट या पाँच मिनट में पता चल जाता है।
राइट।
वो उस पाँच मिनट तक जाता ही नहीं है, उससे पहले ही स्किप मार देता या जाता है। जो लोग अच्छा कंटेंट नहीं देते ना, वहाँ तो ये पाँच पाँच मिनट क्या बीस बीस मिनट देखते हैं। अभी आप इसी वीडियो को पाँच मिनट का कर दो, I am damn sure कि इस पे व्यूज़ नहीं आएंगे।
नहीं आएंगे
और आपने अगर ज्ञान की बात बताई है ना, तब भी नहीं आएंगे। और आप इसको चालीस मिनट कर दो तो बंदा आएगा देखने।
कि पता नहीं क्या ही डाल दिया इन्होंने।
वो वाली बात है भाई, कभी कभी सस्ता प्रोडक्ट भी अच्छा होता है और कभी कभी महंगा प्रोडक्ट भी खराब होता है। तो हर सस्ती चीज़ अच्छी नहीं होती।
सॉरी, हर महंगी चीज़ अच्छी नहीं, ये हमें सीखना पड़ेगा। ये सीख गए तो स्टॉक मार्केट का पूरा ज्ञान सीख गए।
So thank you so much sir कि आज के स्टॉक में आपने एटलीस्ट ये जान लिया होगा कि मामाज अर्थ के आईपीओ को अगर आपको मिल भी जाए, या जिन्होंने अप्लाई कर रखा है या जो मूड में है इन्वेस्टमेंट करने के, इन्फ्लुएंस मार्केटिंग जो हुई है उसे इन्फ्लुएंस होकर कि यार इतने बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ ने इसको इसको प्रमोट कर दिया, अरे यार इसमें तो बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है, ठीक है, ऐसे इन्फ्लुएंस में नहीं आना है आपको। होपफुली आज के स्टॉक में आपको कुछ समझ में आया होगा कि जिन फिगर्स की हमने बात की और जो फिगर्स एक्चुअल में आ, आपके सामने आ रही हैं वो एक्चुअल में वैल्यूएशन आ रही है कि नहीं आ रही है। सो, मैं तो यही बोलूँगा कि पहले समझिए, उसके बाद ही आप कुछ सोचिए। गाइज यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम वो नहीं बता रहे जो आपको सब बता रहे हैं, हम आपको बैक the stage जाकर वो चीज़ें दिखा रहे हैं जो ग्रीन रूम में होती हैं। स्टेज पर दिखाया गया कुछ, ग्रीन रूम में प्रैक्टिस किया गया कुछ, ठीक है। मैं तो पंकज सर से सिर्फ यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जो ये सीरीज हमने आज शुरू की है, इस सीरीज में सर आप हमें गाइड करते रहो कि कौन कौन से आईपीओस, इवन के स्टॉक्स में भी, कि आपको पहले से पता लगता रहे कि आपको उसमें इन्वेस्टमेंट करना है या अगर आप उसमें ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो कि आपको उसमें एग्जिट करना है, ठीक है।
राइट।
और हाँ, ये सीरीज आपको सिर्फ आईपीओ अप्लाई डेट जब खत्म हो जाएगा तभी ही देखने को मिलेगा, क्योंकि हम औरों वीडियोस की तरह इसमें वो डेटा नहीं बताने वाले जो आपको सब बता रहे हैं। Because अगर वो देखकर आप पैसा बना रहे होते हैं ना, तो सभी पैसा बना लेते हैं, और पैसा किससे बनेगा इसका डिसीजन ही आप खुद करो।
तो thank you so much Abhishek for inviting me. I hope तुम्हारी ऑडियंस को आज जो मैंने बताया वो कुछ तो पल्ले पड़ा होगा। अगर उसका दस परसेंट भी इनको समझ आ गया ना, ये लाइफ में investing में जो ठोकरें खाई है ना इन्होंने, ये संभल जाएंगे, ये मेरा वादा है। और इस वीडियो से ना ये लोग इतना गेट कर लेंगे कि लाइफ में दोबारे इनके माइंड में सेकंड थॉट नहीं आएगा इन्वेस्टमेंट कि पैसा कहाँ लगाएंगे, बोलेंगे स्टॉक मार्केट में ही लगाएंगे, लेकिन अच्छी जगह लगाएंगे।
राइट, अच्छी जगह लगाएंगे।
राइट।
सर मैं तो यही कहना चाहूँगा ऑडियंस को कि मेरा ये मोटो था आज का कि आपके थ्रू लोगों को ये नॉलेज पहुँचे कि आप जिस तरीके से काम करते हो, आईपीओज में काम करते हो, ताकि उनसे लोग भी अवेयर रहें, ठीक है। और मैं तो यही चाहूँगा कि हमारी ऐसे वीडियोज़ और आती रहें और आपका सपोर्ट मिलता रहे। I know कि आपके पास बहुत बिजी शेड्यूल है, ठीक है, आपके और भी बिजनेसेस हैं, बट प्लीज़ इस सीरीज़ के लिए टाइम निकाल लीजिएगा, क्योंकि इन ऑडियंस को एक्चुअल में बहुत ज़रूरत है।
देखो देखो एज पर your request I can't commitment, but ये है कि मैं हमेशा उस आईपीओ में आकर ज़रूर बताऊंगा जहां लोग फंसेंगे,
जी sir,
right. Not every I P O, but technique तो मैंने बता दिया है, जहां लोगों का इमोशन काम करेगा ना, मैं उस आईपीओ में आकर बताऊंगा। जहां लोगों ने दूसरे लोगों ने इन्फ्लुएंस किया, वहां आकर इनको मार्गदर्शन करूंगा।
बिल्कुल सर।
बस मेरा फॉर्मूला इलेवन याद रखना, investing में अगर आगे बढ़ना है तो इस फॉर्मूले को हमेशा फॉलो करना,
और अगर आप ये चाहते हो कि हम ऐसे ही टॉक्स, हिडन फैक्ट्स की और बात करें किसी भी स्टॉक्स में, या जो स्टॉक्स कंपनी लिस्ट होने वाली हैं, जो ऑलरेडी लिस्टेड हैं, या जिन स्टॉक्स में आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में उन स्टॉक्स के नाम बताइए कि जिन स्टॉक्स पर पंकज सर खुद आकर बात करें आपके साथ।
right, that is the good way. चलो, thank you so much for inviting me and watching me.